दिल्ली अमृतसर नेशनल हाईवे पंजाब और हरियाणा की सीमा पर शंभू बॉर्डर के ऊपर जो है बंद है। तेरह फरवरी को किसानों का मार्च था, दिल्ली चलो का नारा था किसानों का। अपनी मांगों को लेकर किसान दिल्ली जाना चाहते थे, मगर शंभू बॉर्डर पे हरियाणा सरकार की तरफ से ज़बरदस्त बैरिकेडिंग कर रखी गई थी। हरियाणा पुलिस अर्धसैनिक बल लगा के, और ये जो दोनों पुल जो हैं जो हरियाणा को पंजाब से कनेक्ट करते हैं, ये दोनों पुल जो हैं पूरी तरह से बंद कर दिए गए थे उस वक्त जो है यातायात के लिए। और तब से अब तक यातायात इस सड़क पे पूरी तरह से ठप है। और आज पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट ने आदेश दिया है कि एक हफ्ते के अंदर इस सड़क को जो है खोला जाए। पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट का आदेश है कि हरियाणा की तरफ ये जो बैरिकेड्स लगे हैं, जो ये सड़क बंद की गई है, ये जो है तमाम चीज़ें, रुकावटें जो हैं वो हटाई जाएं। एक हफ्ते के अंदर ये तमाम जो विघ्न है इस सड़क के ऊपर हरियाणा की तरफ लगाई गई वो हटाई जाएं। और इसके बाद अगर कोई कानून व्यवस्था की स्थिति पैदा होती है तो पंजाब और हरियाणा की सरकारें जो है उससे निपटें और इस सड़क को जो है यातायात के लिए खोला जाए। आप देख सकते हैं सामने जो है अर्धसैनिक बल खड़े हैं, रैपिड एक्शन फोर्स की टुकड़ियां हैं। ये फरवरी महीने से यही मंजर है। यहाँ पे गर्मी, जून का महीना भी बीत गया है। एक तरफ किसान हैं भरी गर्मी में बैठे हुए और दूसरी तरफ ये जवान हैं जो सरकार के हुक्म के अकॉर्डिंग यहाँ बैठे हैं, क्योंकि सड़क जो है पूरी तरह से बंद करके रखी गई है यातायात के लिए। दोनों तरफ, एक तरफ किसान हैं, दूसरी तरफ अर्धसैनिक बल और हरियाणा पुलिस है बैठे हुए हैं। अब देखना यह है, पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट का आदेश है कि ये तमाम चीज़ें हटनी चाहिए, यहाँ से सड़क के ऊपर से यातायात के लिए ये खोला जाना चाहिए। किसान पहले से कह रहे हैं कि हमने सड़क बंद नहीं कर रखी है। हमारे साथ किसान नेता हैं तेजवीर जी। हरियाणा पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट का आदेश है आज की ये चीज़ें हटनी चाहिए और एक हफ्ते का वक्त जो है दिया है, तो किसान नेता अब इस आदेश को कैसे देख रहे हैं?
बिल्कुल, माननीय हाई कोर्ट ने ये बात स्पष्ट कर दी है कि जो रास्ता है, जो बैरिकेड थे वो किसानों ने नहीं लगा रखे हैं, जो रास्ता है वो किसानों ने नहीं बंद कर रखा है, ये हरियाणा सरकार द्वारा बंद किया गया है सेंटर सरकार के कहने के ऊपर। और अभी भी देख सकते हैं कि बैरिकेशन वैसे ही लगी है, पैरामिलिट्री फोर्सेस वैसे ही खड़ी, आपकी गाड़ियाँ सीधी यहाँ तक पहुँच सकते हैं कि कहीं पर आपको कोई रुकावट नहीं आएगी। तो अभी जो फैसला आया है, चलो देर से ही सही, लेकिन हम दुरुस्त फैसला मानते हैं कि इसके इस संदर्भ में जो माननीय हाई कोर्ट है वो बोली है, पर लेकिन हमें उम्मीद नहीं है कि हरियाणा सरकार बैरिकेशन हटाएगी।
पर इसमें भी समस्या ये है कि जब बैरिकेड हटेंगे तो किसानों का तो नारा है दिल्ली चलो का, एमएसपी के मुद्दे के ऊपर सरकार नई बन गई है, एनडीए की सरकार है, है ना। आप आ, किसानों ने तो कहा था, आप लोगों ने कहा था कि आप लोग तब तक प्रोटेस्ट करते रहेंगे जब तक आपकी मांग पूरी नहीं हो जाती है। तो अब किसान अगर बैरिकेड हटते हैं तो दिल्ली जाएंगे या नहीं, ये भी बड़ा सवाल है।
तो असल में क्या है कि अभी तो पहले तो ये स्पष्ट हो कि हरियाणा सरकार बैरिकेशन हटाने के लिए तैयार है नहीं है। तो जो सरकार ने, जैसा कि हाई कोर्ट के आपके माध्यम से हमें मीडिया, सोशल मीडिया के माध्यम से ही पता चला है कि माननीय हाई कोर्ट ने ये बात बोली है कि किसानों का मांगे जायज़ है और उनका मौलिक अधिकार है, वो जाकर दिल्ली में अपनी बात रख सकते हैं। पर सरकार के पास भी साथ देने का समय है, वो पहले बातचीत के ढंग से इस इस मसले को हल कर सकती है। अभी भी रास्ते खुले हैं, कभी भी किसानों के रास्ते बातचीत के लिए नहीं बंद हुए हैं। जब भी बंद हुए हैं तो सरकार ने अपने दरवाजे बंद किए हैं। एनडीए सरकार है, उन्होंने पिछली सरकार में, मोदी की सरकार थी जब दो हज़ार उन्नीस वाली, तो आ, आ, उसके अंदर वादा किया था, वो अपने वादों को पूरा कर दें और किसान अपने घरों से यहीं से वापस जा सकते हैं।
जी, तो फिलहाल किसान जो हैं, किसान संगठन जो है, किसान मजदूर मोर्चा और संयुक्त किसान मोर्चा गैर राजनीतिक अभी तय करेंगे आने वाले दिनों में कि क्या उनका प्लान ऑफ एक्शन रहेगा। अगर ये सड़क जो है यहाँ से जो हरियाणा की तरफ जो रुकावटें लगी हैं, अगर हाई कोर्ट के आदेश के अनुसार ये तमाम चीज़ें जो हैं हटती हैं, क्योंकि दूसरी तरफ पंजाब की तरफ जो है सैकड़ों ट्रैक्टर ट्रॉलीज अभी भी खड़ी हैं जिनमें किसान हैं, गर्मी भरी गर्मी उन्होंने यहीं बिता दी है इन्हीं ट्रैक्टर ट्रॉलीज में। और दूसरी तरफ हरियाणा की तरफ ये तमाम रुकावटें हैं जिनको हटाने का आदेश जो है पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट ने आज दिया है। तो आने वाले दिनों में देखना होगा कि कैसी तस्वीर जो है यहाँ पे उभर के आती है कि क्या ये रास्ता जो है यातायात के लिए खुलता है या नहीं। कैमरा पर्सन अमित शर्मा के साथ सचिन कुमार, ABP news, shambhu border.
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.